इस साल लंबे समय तक मौसम सुखा रहा है। साथ ही तापमान भी सामान्य से ज्यादा दर्ज किया गया है। इन वजहों से उत्तर भारत में कुछ जंगलों में आग लगने की घटनाएं बढ़ गई हैं। जंगल में आग लगने की ताजा घटनाएं हिमाचल प्रदेश के धर्मशाला और जम्मु कश्मीर के मेंधर से सामने आई हैं। अधिकारियों ने अपील की है कि लोग जंगलों में जलता हुआ सामान जमीन पर न फैंके और आग से लगने में मदद करें। इस साल सिर्फ हिमाचल प्रदेश में जंगल में आग लगने की एक हजार से ज्यादा घटनाएं दर्च हुई है। धर्मशाला वन मंडल में इस साल आग जनी की घटनाएं ज्यादा हो रही है। इसका कारणी है तो तापमान में अधिक बड़ोतरी हो चुकी है इस समय और जंगल के नीचे हमारे जितने भी फ्रेस्ट फ्लोर जो रहता है उसके ओपर जितने भी पाइन नीडल्स है या बाकी मैटीरियल है वो पूरी तरह से इस समय ड्राई है। तो इसलिए ये थोड़ी सी भी चूक जो है उसके साथ आगजिनी की गटना हो सकती है। हमारे वन मंडल में कुल बहतर बीट्स हैं जिन में से 44 बीट्स इस समय हमारे पास अत्यादिक समभी दिशील है। मेरी लोगों से अपील है कि जब आप सडकों का या बनों के बीच में बनी हुई पगणडियों का प्रियोग करते हैं। उसमें अत्यादिक सावदानी भरतें। कोई भी जलता हुआ बीडी, सिग्रेट या माचिस की तीली इतियादी इनमें ना फैंके। यह वन जो है, यह केबल मनुश्यों के लिए ही नहीं, अपी तो इनमें बहुत प्रकार के वने जीब भी रहते हैं। झाली प्रकार के वने मनुश्यों करूप प्रकार के वरी की ते यह जड़ानी उत्यादावीर शजड़ स्केश्श्यों के विए प्रकार के विएग्ज़ यह वरी के रहते हैं। झाल झाल अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें